सुलेमानी हकीक रत्म, जिसे अंग्रेजी में सुलेमानी हकीक स्टोन वी कहा जाता है, एक प्रकार की प्राचीन और मूल्यवान रत्म है, जिसे ज्योतिश और तंत्र में अनुष्ठान के लिए प्रशंसा दी जाती है, हमारे पूर्वजों के द्वारा अनंत काल से ही विभि इन रंगों में उपलब्ध होते हैं, रत्नों का प्रयोग लोगों के द्वारा उनकी कुंडली ग्रे, दिशाओ, नक्षत्रों का विशलेशन करने के पश्चात धारन किया जाता है, इन रत्नों में हमारे काया को रूपांतरित एवं प्रभावशाली बनाने के साथ साथ ब प्रिपा प्राप्त करने में भी उनका योगदान कुछ कम नहीं होता है, रत्न दीरगायू होते हैं तथा इन में भौतिक गुनों का समावेशन प्रचुर मात्रा में होता है, पत्थरों में से एक अनमोल पत्थर सुलेमानी हकीक, सुलेमानी हकीक स्टोन बेनिफिट्स इन हिंदी, को माना जाता है, जिसकी खूबियां गिंते गिंते आप थक जाएंगे किंतु इसकी खूबियां खत्म नहीं होगी। वर्टमान के समय में वर्चुल वर्ड में लोग जीतो रहे हैं, किन्तु उनमें जीवन्त की भावना पूरी तरह से समाप्थ हो चुकी है, केवल वे लोग खुद के शरीर को धो रहे हैं आज का मानव कहने को तो बहुत ही अधिक प्रगतिशील हो चुका है, ना जाने कौन कौन से आकाशिय पिंडो पर अपना राज्य स्थापित कर चुका है, किन्तु फिर भी लोगों के मन की उदासी नहीं जाती है लोगों के मन के अंदर की नीरस्ता नहीं जाती है एल कहीं न कहीं उनके मन में दर चिंता धब्राहट जैसी चीजे व्याप्त रहती है किसी काम में उनका मन नहीं लगता है, अक्सर किसी अन्होनी के होने का भाव रहता है, तथा अक्सर बिना कोई वज़े है वह बीमार रहने लगते हैं, मानसिक तनाव में गिरने लगते हैं, उनका कोई कार्य भी नहीं बनता है उनमें लाख गुनों की भरमार क्यूं ना हो फिर भी उन्हें जीवन में केवल अस्थिर्ता का भाव ही प्राप्त होता है। उनकी जिन्दगी में उथल पुथल मची हुई होती है, ना कोई रिष्टा धन से निभा पाते हैं ना कोई कार्य अच्छे से कर पाते हैं। नवीनतम कार्य की यदी शुरुआत करते भी हैं, तो वह कार्य बीच में ही किसी न किसी वजह से रुप जाता है, या फिर सोचा हुआ कार्य कभी पूर्ण ही नहीं होता है। ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि कुछ ऐसे तत्व कुछ जगहों पर पाए जाते हैं, जो हमारे मन को निराशा से भर देते हैं, जैसे नकारात्म कूर्जा, यह नकारात्म कूर्जा ही है, जो हमारे मन मस्तिष्ट पर इस तरह हावी होता है, कि हम वास्तविक दुनिया से खु परदे जानने के पश्चात लोगों के मन में ये भावना उचती है कि हम इसके बारे में और अधिक जानकारी कैसे प्राप्त करें तथा इसके और विभिन पहलों को भी कैसे जाने एवं समझे जिससे इसका उपयोग कर हम अपने जीवन पर व्यापक प्रभाव देख सकते हैं ये रत्म हकीक के नाम से भी जाना जाता है और इसका उप्योग व्यक्तिगत और आध्यात्मिक सफलता, सुख शांती, स्वास्थ्य और ध्यान को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है इसके बारे में और अधिक जानकारी निम्नलिखित है सुलेमानी हकीक रत्म की विशेश्टाएं रंग और प्रकृती, सुलेमानी हकीक रत्म अकसर काले या काले भूरे रंग का होता है और इसकी प्रकृती बोट्रॉइड आइट होती है मौखिक चरक्तरिस्टिक्स इस रत्म की मौखिक चरक्तरिस्टिक्स में दाने या छिद्रों की विशेशता होती है जो इसे और भी पहचानने में मदद करती है Hardness, सुलेमानी हकीक का Hardness Level 6, 5-7 होता है, जिससे यह एक Durable रत्न होता है उपस्थिती, इस रत्न को विशेश रूप से इराक, आफगानिस्तान, इरान और भारत में पाया जाता है अर्थशास्त में महत्व, सुलेमानी हकीक रत्न को धन और संपत्ती के आध्यात्मिक सूचक के रूप में भी जाना जाता है और इसे व्यक्तिगत उत्तराधिकारी के रूप में भी प्रयोग किया जाता है ज्योतिश लाब, सुलेमानी हकीक रत्न को ज्योतिश में कई गुनों के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है ग्रह शांती, ये रत्न ग्रहों के प्रती शांती और समर्पना प्रदान करने में मदद करता है ध्यान और मेधा, इसे मेधा और ध्यान को बढ़ावा देने के लिए प्रयोग किया जाता है स्वास्थ्य, सुलिमानी हकीक रत्न को स्वास्थ्य की सुरक्षा और सुक शान्ती को बढ़ाने के लिए भी प्रयोग किया जा सकता है कैसे पहने, सुलेमानी हकीक रत्न को आप एक छद्म या छाती पर धारन कर सकते हैं आमतार पर इसे अंगूथी के रूप में पहनने की सिफारिश की जाती है लेकिन इसे आप अपनी जरूरतों और प्राथमिक्ताओं के आधार पर किसी अन्य उंगली पर भी पहन सकते हैं सुलेमानी हकीक रत्न के लिए सर्वश्रेश्ट देश सुलेमानी हकीक रत्न के लिए बजार में सर्वश्रेष्ट और मूल्यवान रत्न अक्सर इराक, अफगानिस्तान, इरान और भारत से आता है इन देशों से खरीदारी करने से आपको यदी आध्यात्मिक और जियोतिशिय उप्योग के लिए बहतर गुनवत्ता मिलती है कृपह ध्यान दे की जियोतिश और रत्नों के प्रयोग से जुड़ी बाते व्यक्तिगत होती है और आपकी कुंडली और आपकी व्यक्तिगत जिंदगी के परिस्थितियों के आधार पर बदल सकती है यदि आप सुलेमानी हकीक रत्न का उप्योग करने का विचार कर रहे हैं तो आपको एक जियोतिश गुरू से सलाह लेने की सिपारिश की जाती है The Zodiac Gems Jewels, Kindly Like, Subscribe and Share for more information about Rashi Ratan, Gemstones